से बीजेपी प्रत्याशी राजी उर्शिंग आगे चल रहे हैं तो इस मक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां पर 1770 वोट से आगे चल रहे हैं बीजेपी के प्रत्याशी तो गुपाल गंज में भी इंडिये का बोल बाला दिख रहा है 1778 वोट राजज़ के दिलिप सिंग को मिला है इस मक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं निर्दलियों को भी एक वोट मिल चुका है तो गुपाल गंज से इस मक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं जहां पर गुपाल गंज से बीजेपी प्रत्याशी राजी शिंग आगे चल रहे हैं इस मक्त की बड़ी खबर और सीधे चोथे गुपाल गंज आपर हमारे साहियोगी प्रदीप हमारे साथ जुड़े हुए हैं प्रदीप फिलाल क्या कुछ इस्तिति है गुपाल गंज में इंडिये का बोल बाला प्रदीप अपचारी घोशना आप तक नहीं हो गई है लेकिन लगबग जीतता है 20 सीटों से 20 वोटों से आगे चल रहते और अब लगबग जीत तय हो चुकी है तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां पर हमारे साहियोगी प्रदीप जुड़े हुए हैं गोपाल गंज में जीत हाला कि अब तक अपचारी घोशना होना बाकि है राजीव से 20 वोटों से जीत चुके हैं गोपाल गंज में इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं प्रदीप हमारे साहियोगी क्या कुछ हालात पिलाल बने हुए हैं प्रदीप बिल्कुल तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां पर बीजेप की गोपाल गंज में भी जीट हो गई है तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं वीस गड़ी जीट हो गई है गोपाल गंज में बीजेप प्रताशी की बीजेप प्रताशी राजियू सिंग 20 बोट से जीत चुके हैं तो राज़त के दिलिप सिंग को यहाँ पर हार मिली है काफी टक्कर दिख रही थी यहाँ पर गुपाल गंज में और ऐसे में अब गुपाल गंज से BJP या यूँ कहें इंडिये के जीत हो चुकी है तो लगातार जिस तरीके से इंडिये इस 24 सीटों में 21 सीटों पर जो कि उनके निवतमान सीट रहे हैं और उनमें अब जीत और हार की जंग जारी है और ऐसे में अब गुपाल गंज से इंडिये को जीत मिली है तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहा है जहाँ पर बीजेपी प्रतारश्वी राजीव सिंग को 20 वोटों से जीत मिली है राजद के दिलिप सिंग हार गए हैं जहाँ पर बीजेपी को 1786 वोट मिले हैं जबकि राजद को 1766 वोट मिले हैं तो प्रदीप सबसे पहले आप से ये जारना चाहेंगे कि लगबग ये जुए